नमस्कार किसान साथियों, Sonalika DI 60 Sikander H D M D L X T P मतलब टॉर्क प्लस, बहुत ही लंबा चौड़ा नाम है, कई सारी सीरीज इसके अंदर ऐड कर दी गई हैं। इसकी मेन हाईलाइट है इसका इंजन। किसी भी Tractor की ताकत उसका इंजन ही होता है और इसकी मेन हाईलाइट इसका इंजन ही है। इसके बारे में पूरी बात करेंगे। लुकिंग आप देखिए Tractor की, बहुत ही शानदार typical light blue colour, Sonalika की टिपिकल ब्रांडिंग और स्टाइलिंग दी गई है। और इसके अंदर एक और ख़ास बात है कि पूरी की पूरी लाइटिंग एलईडी दी गई है, इंडिकेटर्स भी और लाइटें भी। सब बहुत ही ज़्यादा लंबा Tractor है, लंबाई काफ़ी ज़्यादा है इसकी। इसका व्हील बेस 2210 mm का है। फैक्ट्री फिटेड बम्पर आपको मिल जाता है, आगे जैसे लगा हुआ है ऐसे ही। एयर फिल्टर बॉडी के अंदर है। ये लाइटें आप देखिए, लाइटों के अंदर आपको एलईडी भी मिलती हैं, हेलोजन के साथ साथ, बल्ब के साथ साथ एलईडी के छोटे छोटे बल्ब दिए गए हैं जो कि लाइटिंग सिस्टम को और भी बढ़िया कर देते हैं। टॉर्क प्लस Sonalika इसको बताता है। Tractor सिंगल पीस बोनेट के साथ आता है, लेकिन इसमें हाइड्रोलिक जैक लगे हुए नहीं है। यह आपको हाथ से खोलकर ऊपर उठाकर एक डंडे की मदद से रोकना पड़ता है। Sonalika दावा करता है कि भारतीय ट्रेक्टर इंडस्ट्री का सबसे बड़ा इंजन इसी Tractor में दिया गया है। तो बात करते हैं इसकी। इसके अंदर आपको मिलता है 60 horse power, 1900 engine rated RPM, 4 cylinder, non turbo, 4709 cc का जबरदस्त इंजन। टीपी है मतलब टॉर्क प्लस है, तो इसके अंदर टॉर्क मिलता है 275 न्यूटन मीटर। शानदार इंजन, दमदार टॉर्क, बड़ा इंजन। तो इतने बड़े इंजन पहले Sonalika 90 हॉर्स पावर तक के Tractor में भी चार हज़ार सतासी सीसी का इंजन देता था। अभी Sonalika ने एकदम लेटेस्ट Tractor लॉन्च किया है ये वाला, इसमें 60 हॉर्स पावर में ही इन्होंने 4709 सीसी का इंजन दे दिया है। साथ ही इसमें मिलता है माइको बोस कंपनी का इनलाइन पंप, जो कि बड़े साइज के इंजन तक डीजल पहुंचाता है। Single diesel filter, water separator की सुविधा मिलती है। ये माइलेज प्लस भी है, मतलब बड़ा इंजन तो है ही, तो ऐसा नहीं होगा कि ये काफ़ी ज़्यादा तेल खर्च करेगा, इसका माइलेज भी काफ़ी अच्छा है। कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर, बार बार कूलेंट डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती, खुद से ही डल जाता है, खुद से ही रिजर्व हो जाता है इस डब्बे में।
वाटर कूल्ड इंजन है और इसका एयर क्लीनर जो है वो वेट टाइप का दिया गया है, मतलब गीला वाला। इसमें आपको तेल डालना पड़ता है एयर क्लीनर में सर्विस के टाइम पे। रेडिएटर नॉर्मल है, एल्यूमिनियम का दिया गया है। काफ़ी बड़ी जाली आगे लगी है। एल्यूमिनियम के रेडिएटर के आगे भी आपको एक अतिरिक्त जाली मिल जाती है, जिससे Tractor के रेडिएटर में कूड़ा वगैरह ना जाए। Power Steering का पंप अलग है, हाइड्रोलिक का पंप अलग है, टेंडम पंप दिया गया है। आजकल लगभग सभी ट्रैक्टर्स में यही तकनीक आने लग गई है, बार बार बताने की आवश्यकता भी नहीं है, लेकिन इसमें टेंडम पंप दिया गया है और Power Steering में चलने वाला तेल का डब्बा अलग से दिया गया है। पिछले हिस्से का गंदा तेल Power Steering में नहीं चलता, जिससे आपके Power Steering की लाइफ काफ़ी लंबी रहती है। नीचे हाइड्रोलिक के फिल्टर्स लगे हैं, इंजन फिल्टर लगा है। इस Tractor में आपको मिलता है डबल एक्टिंग Power Steering और उसमें चलता है अलग से डब्बे में दिया गया तेल, जिससे आपका Power Steering काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है। यहाँ पर लिख कर इन्होंने दिया है 275 न्यूटन मीटर का टॉर्क। काफ़ी शानदार Tractor है, दमदार। पैरदान काफ़ी ऊंचे हैं, प्लेटफॉर्म सपाट नहीं है, साइड शिफ्ट गियर लीवर्स हैं। डीएलएक्स सीरीज का Tractor है, इसका मतलब बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। डीएलएक्स सीरीज Sonalika तब लगाता है जब उसके Tractor में एक्स्ट्रा कंफर्ट ऐड किया गया हो, मतलब चलाने में आरामदायक हो। तो बहुत ही आरामदायक है, एडजस्टेबल सीट है, आगे पीछे ऊपर नीचे अपनी सीट को एडजस्ट कर सकते हैं अपने वजन के अनुसार भी। आप गियर के लीवर्स की पोजीशन भी देख सकते हैं, गियर लीवर्स की पोजीशन किस तरह से दी गई है आपकी सीट के दोनों तरफ। यहाँ पर हाइड्रोलिक की कुछ अलग से फंक्शनैलिटी दे दी गई है। ऊपर चढ़ने के लिए हैंड होल्ड, इंडिकेटर बहुत ही शानदार है, एलईडी हैं, कम पावर लेते हैं, बढ़िया रोशनी प्रदान करते हैं। बात करेंगे पिछले हिस्से की। रिवर्स पीटीओ के साथ Tractor आता है 540 वाली, और रिवर्स पीटीओ की बात भी अभी करेंगे। पीछे वाले इंडिकेटर भी आपको एलईडी मिलते हैं, चिंता की कोई ज़रूरत नहीं है। प्लाउ लैंप नंबर प्लेट के लिए भी एक छोटी सी लाइट दी गई है। दोनों फेंडर्स के बीच में सपोर्ट लगा है जिससे वाइब्रेशन कम हो। किसान साथियों, Tractor का पिछला वाला एक्सल स्ट्रेट एक्सल है, डायरेक्ट एक्सल है, या इसे इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की तकनीक का अगला वाला एक्सल कहा जाता है। काफ़ी हैवी ड्यूटी है, लेकिन अचंभे की बात यह है कि इन्होंने 60 एचपी के Tractor में भी प्लेनेटरी प्लस या एपिसाइक्लिक रिडक्शन तकनीक नहीं दी है। 2200 केजी की lift capacity है और पिछले एक्सल में आपको ग्रीसिंग पॉइंट भी मिलते हैं। कुछ पॉइंट्स पर आपको ग्रीस करना पड़ेगा, पूरा पिछला एक्सल तेल में डूबा हुआ नहीं है। 2200 केजी की lift capacity और दोनों ही लिंकों पर लिंक लेवलर मतलब जैक लगे हुए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दोनों साइड की लिंकों पर लगे हुए हैं।
लिंकों के सपोर्ट काफ़ी अच्छे हैं, स्क्वायर टाइप के दिए गए हैं और सेंसिंग बहुत ही बढ़िया होने वाली है। चार सेंसिंग पॉइंट मिलते हैं आपके हाइड्रोलिक पर लगे हुए इम्प्लीमेंट को मिट्टी के अनुसार सेंस करने के लिए। Double S C V valve company fitted Sonalika दे रहा है, एक्स्ट्रा चार्ज की कोई ज़रूरत नहीं है। और double S C valve, MB plough, laser leveller, pressure harrow कुछ भी चलाने के लिए, और इसको ऑपरेट करने के लिए एक अलग से लीवर भी दिया गया है जो कि डबल एक्टिंग लीवर है। आप बहुत ही आसानी के साथ अपने डीसीवी वॉल्व या एससीवी लीवर का इस्तेमाल कर सकते हैं।
इक्यावन दशमलव छः हॉर्स पावर की 540 RPM वाली पीटीओ मिलती है, जो कि अपने 540 RPM लगभग 1700 इंजन रेटेड RPM पर निकालती है। 540 स्टैंडर्ड और रिवर्स पीटीओ की सुविधा भी Tractor के अंदर मिलती है और डबल क्लच है, मतलब पीटीओ को चलाने के लिए अलग से क्लच दिया गया है। काफ़ी शानदार है। पीटीओ कम RPM पर निकाल रहा है। ऊपर से Tractor का व्यू आप देखिए, कौन से लीवर की कहाँ पोजीशन है, कैसे आप इसको चलाएंगे, पूरा व्यू ऊपर से। सीटों के ऊपर अलग से शीट लगी हुई है जो फेंडर्स हैं उन दोनों तरफ, और काफ़ी बड़े साइज के फेंडर्स हैं क्योंकि सोलह नौ अट्ठाईस के पिछले टायर हैं, सात पचास सोलह के अगले टायर हैं। स्टीयरिंग के ऊपर कार की तरह नोब दिया गया है, डबल एक्टिंग Power Steering है। अगला वाला एक्सल एडजस्टेबल है, एडजस्ट कर सकते हैं। Analogue plus digital instrument cluster है। ये है फॉरवर्ड और रिवर्स का गियर लीवर। इसकी मदद से आप Tractor को जिस गियर में आगे जा रहा है उसी गियर में पीछे ले जा सकते हैं इस लीवर की मदद से। बहुत ही शानदार फुल कांस्टेंट मैश तकनीक के साथ है। ये देखिए, ऊपर करेंगे या आगे करेंगे तो फॉरवर्ड, पीछे करेंगे तो रिवर्स, जो कि काफ़ी अच्छी बात पर्सनली मुझे लगी कि Sonalika ने HDM सीरीज़ के अंदर भी ये फंक्शनैलिटी दी है। राइट हैंड साइड पे आपको हाथ से एक्सेलरेट करने के लिए लीवर, इधर आपको पार्किंग वगैरह या एलईडी जलाने के लिए, ऑन करने के लिए एसएल का लीवर दिया। इधर पूरी lighting, horn, lower beam, upper beam, नीचे 12 volt DC mobile charging port और चाबी लगाने के लिए एक की होल दिया गया है।
ये है Tractor का मेन क्लच। जैसा कि आपको मैंने बताया पीटीओ के लिए अलग से क्लच दिया गया है, तो ये डबल क्लच है और आई पीटीओ मतलब इंडिपेंडेंट पीटीओ बोलता है Sonalika इसको, ये आई पीटीओ लिखा हुआ है। ये पीटीओ का क्लच है।
जिससे आप अपने पीटीओ पर लगा हुए Rotavator वगैरह को रोकते हैं। यहाँ पर है नीचे पीटीओ का लीवर, आगे करने पर 540 स्टैंडर्ड RPM आपको मिलेंगे, पीछे करने पर रिवर्स पीटीओ आपको मिलेगी। नीचे एकदम कारों की तरह आपके उल्टे हाथ की तरफ ही हैंड ब्रेक की सुविधा मिल जाती है। मल्टी प्लेट डिस्क ब्रेक तेल में डूबे हुए इसके अंदर मिलते हैं। लो हाई मीडियम और वन टू थ्री फोर के गियर लीवर्स मिलते हैं। गियर लीवर्स की पोजीशन आप देखिए कहाँ से घूम कर आ रहे हैं। ये है main gear lever one two three four. और इस Tractor के अंदर आपको रिवर्स गियर आगे वाला जो लीवर है हाथ वाला उसमें मिलता है। बारह गियर आगे जाने के लिए, बारह गियर पीछे जाने के लिए फुल कांस्टेंट मैश तकनीक के साथ गियर बॉक्स दिया गया है साइड शिफ्ट लीवर्स के साथ। जिस स्पीड में आप आगे जाएंगे उसी स्पीड में, स्पीड में पीछे। और इसकी गति है एक दशमलव चार नौ किलोमीटर प्रति घंटे से लेकर पैंतीस दशमलव बाईस किलोमीटर प्रति घंटा, उन्नीस सौ इंजन रेटेड RPM पर। डिफरेंशियल लॉक Tractor के अंदर दिया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। नया Tractor कंपनी ने लॉन्च किया है, ऑफर प्राइस मात्र साढ़े आठ लाख रुपए दी गई है। थोड़ी बहुत बार्गेनिंग भी आप कर सकते हैं, सौदेबाजी तो और भी सस्ता आपको मिल सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपना कीमती सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।